कब चलेगी संसद? और पिछले 21 जुलाई से यही सवाल हम पूछ रहे हैं। देश की संसद रोज हंगामे की भेंट चढ़ती जा रही है। सदन में प्लेकार्ड दिखाने के लिए निलंबित किए गए कांग्रेस के 25 सांसदों को लेकर हंगामा और बढ़ता जा रहा है। कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी और उपाध्यक्ष rahul gandhi समेत तमाम कांग्रेसी निलंबन के मुद्दे को लेकर दो दिन से लगातार संसद के बाहर प्रदर्शन कर रहे हैं। बीजेपी निलंबन को नियमानुसार की की गई कार्रवाई बता रही है। आरोप प्रत्यारोप और राजनीति के इस दांव पेंच में नुकसान आम जनता का हो रहा है। संसद ना चलने से एक तरफ जीएसटी समेत कई महत्वपूर्ण बिल जो है वो अटके हुए हैं, तो दूसरी तरफ जनता के पैसे का दुरुपयोग हो रहा है। सदन ना चल पाने से जनता की गाढ़ी कमाई का अब तक 100 करोड़ से भी ज्यादा का नुकसान हो चुका है। कांग्रेस सुषमा स्वराज, वसुंधरा राजे, शिवराज सिंह चौहान के इस्तीफे पर अड़ी हुई है और उसका कहना है कि जब तक इस्तीफे नहीं होंगे वो सदन नहीं चलने देगी। तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर और विरोध की तस्वीरें आए दिन संसद के परिसर में देखने को मिलती है और यहाँ पर विपक्ष की संसद आजकल लगती है गांधी जी की मूर्ति के नीचे, जो कि संसद परिसर के अंदर है। लगातार कांग्रेस यहाँ पर इन इस्तीफों की मांग को लेकर संसद में हंगामा करती रही और अब जब दो दिन पहले यहाँ पे स्पीकर ने निलंबित किया था 25 सांसदों को 5 दिन के लिए, तो अब जो सत्र है वो और ज्यादा हंगामेदार हो चुका है। और संसद ना चलने देने के लिए सूचना प्रसारण राज्य मंत्री राज्यवर्धन राठौड़ ने कांग्रेस पर निशाना साधा। राठौड़ ने कांग्रेस उपाध्यक्ष rahul gandhi को भी कटघरे में खड़ा किया।
पार्लियामेंट है जो डेमोक्रेसी का एक प्रतीक है, उस प्रतीक को काम नहीं करने दिया जा रहा। और जिन, जो लोग उसको काम नहीं करने दे रहे उनको जब सस्पेंड करा जा रहा है, जब पानी सर से ऊपर निकल जाए, जब सस्पेंड करा जाए तो वो उसको ब्लैक डे कह रहे हैं। और पार्लियामेंट को ना चलने देना, क्या वो ब्लैक डे नहीं है? करोड़ों रुपए खर्च हो रहे हैं पार्लियामेंट पे, लेकिन पार्लियामेंट को नहीं चलने दिया जा रहा। हमें कंपार्टमेंटलाइज करना बहुत जरूरी है। जहाँ इन्वेस्टिगेशन की जरूरत है वहाँ इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। जिस सदन को चलना चाहिए ताकि देश चले, वो सदन चलना ही चाहिए। इस तरह से जो कंपार्टमेंटलाइज नहीं करा जा रहा, ये आज की बहुत बड़ी खामी है। और जो युवा लीडर हैं एक, वो ना खुद कुछ कर सकते हैं ना दूसरों को कुछ करने देते। उनका मकसद ही ये है कि ये सरकार इस तरह से काम कर रही है कि उनके नीचे से जमीन खिसकती जा रही है। अब इसको किसी न किसी तरह से रोकना है।
और इस मुद्दे पर बातचीत के लिए हमारे साथ विजय चौक से हैं हमारे सहयोगी विक्रांत यादव और उनके साथ हैं कांग्रेस नेता Pramod Tiwari. Over to you Vikrant.
तेजस्वी हमारे साथ प्रमोद तिवारी हैं, कांग्रेस के वरिष्ठ सांसद हैं। बात करते हैं किस तरीके से अब संसद का गतिरोध क्या दूर हो सकता है। प्रमोद जी, कांग्रेस लगातार प्रदर्शन कर रही है, दो दिन हो गए गांधी प्रतिमा पर प्रदर्शन करते हुए, किसी तरह संसद चलने की कोई गुंजाइश?
देखिए, अभी तक की जो परंपरा रही है, लोकतांत्रिक परंपरा, चाहे वो लोकसभा की हो, चाहे राज्यसभा की हो, चाहे विधानसभाओं की हो, सरकार चलाने की जिम्मेदारी, सदन चलाने की जिम्मेदारी सरकार की होती है। आपने हमें बाहर फेंक दिया, हमारे 25 सदस्य जो आधे से ज़्यादा हैं वो बाहर आ गए। उनके इस कदम को 9 से ज़्यादा विपक्षी दल विरोध कर रहे हैं, उनके इस कदम का हमारा सहयोग कर रहे हैं। खुद उनके यहाँ आवाज़ उठी, जैसे हुकुम सिंह जी ने कल आवाज़ उठाई या शत्रुघ्न जी ने आवाज़ उठाई, पर एक अगर तानाशाही हो, एक तानाशाह की तरह आचरण हो, तो हमारे सामने विकल्प क्या है? हमको बाहर फेंक दिया गया, हम बाहर बैठ के गांधी जी के चरणों में अपना विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं।
लेकिन प्रमोद जी, कुछ लोगों का ये भी कहना है कि संसद की कार्रवाई नहीं चल रही, लाखों करोड़ों रुपया खराब हो रहा है, उसकी चिंता भी है लोगों को, और संसद चलेगी तो महत्वपूर्ण बिल पास होने हैं, जीएसटी जैसा महत्वपूर्ण बिल है।
बड़ा आसान सा है ये कह देना, पर एक चीज बताइए, जिस तरह सुषमा स्वराज जी बयान पलट रही हैं, पहले उन्होंने कहा उन्होंने मानवीय आधार पे कहा था सिफारिश की, तब कह रहे हमने तो कोई सिफारिश ही नहीं की। जिस तरह वसुंधरा जी का सामने आया है कि मॉरिशस से पैसा आया, उसी संपत्ति में लगा है, जिस तरह अड़तालीस अड़तालीस जाने चली गई व्यापम में मध्य प्रदेश में शिवराज जी पे, तो क्या विपक्ष के रूप में हम खामोशी के साथ बैठकर देखते रहें, ये लूटते रहें राजस्थान मध्य प्रदेश, देश लूटता रहे, भगोड़ों की मदद होते रहे और एक आदर्श विपक्ष स्थापित करने के लिए हम चुपचाप खामोशी से देश को लूटते हुए देखता रहें? हमारे सामने एक ही रास्ता है, हम विरोध करें। हाँ, अगर सरकार जिम्मेदार होती तो वो सरकार हमसे बातचीत करती, जब बातचीत नहीं कर रही तो हम विरोध नहीं करें तो करें क्या? सुषमा जी जिंदाबाद करें, शिवराज जी आपने 48 मारे और मारिए, क्या कहें हम?
लेकिन प्रमोद जी, सरकार का ये भी कहना है कि इस बार कांग्रेस मन बना के आई थी कि सदन नहीं चलने देगी। सत्र शुरू होने से पहले ही कांग्रेस ये कहने लगी थी कि हम सत्र नहीं चलने देंगे। क्या लोकतंत्र में पहले से इस तरह से मन बनाना कि सदन नहीं चलने देंगे ठीक है?
देखिए, मैं एक मेरी ही नोटिस राज्यसभा में लगी हैं। हमने हमेशा त्यागपत्र मांगा और चर्चा की बात की, कभी हमने नहीं कहा सदन नहीं चलने देंगे। हम हमेशा कहते रहे सदन चलाओ, इनका त्यागपत्र दिलाओ और इस पर चर्चा कराओ। अब ये उनकी जीत, खुद अपनी बारी जब थी तो उन्होंने तब तक सदन नहीं चलने दिया जब तक कानून मंत्री का इस्तीफा नहीं हो गया। इसी भवन में तो बैठे थे, क्या किया था उन्होंने? सीबीआई के लोगों को बुलाया भर था, कोई आरोप नहीं था। क्या था पवन बंसल जी रेल मंत्री पे आरोप? यही तो था ना कि उनके प्रमाइसेस में आरोप था, ये सच नहीं हुआ।
ये पैसा लिया उनके भतीजे ने या किसी रिश्तेदार ने, उन पर तो कोई आरोप भी नहीं था। यहाँ तो सीधे सीधे मॉरिशस से पैसा चला आ रहा है, लग रहा है एक संपत्ति में।
जी।
एक तरफ ललित मोदी जी डोली उठाएं, दूसरी तरफ मुख्यमंत्री जी डोली उठाए हुए हैं, सब कुछ साबित। शिवराज सिंह जी की अड़तालीस।
तो कांग्रेस के प्रमोद तिवारी यहाँ पे सीधे जुड़े रहे थे हमारे सहयोगी विक्रांत यादव के साथ, जो कि एक बार फिर से हमलावर सरकार के ऊपर और संसद क्यों नहीं चलने दे रही कांग्रेस, ये बताने के लिए।